गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel crack the competition में। दोस्तों BSF CISF constable GD का जो एग्ज़ाम 8 नवंबर को हुआ था, आज उसका रिजल्ट आने वाला है 24 नवंबर को। तो इस वीडियो लेक्चर में हम आपको बताएंगे कि कैसे आप अपने रिजल्ट को चेक कर सकते हैं और अनुमानित कितने बजे तक आपका रिजल्ट आ जाएगा। दोस्तों, अनुमानित साढ़े बारह से एक बजे के बीच में वेबसाइट में आपके रिजल्ट को अपलोड कर दिया जाएगा। तो अपलोड होने के बाद कुछ टाइम लगता है, तो एक से लेके दो बजे के बीच में आप अपने रिजल्ट को चेक कर पाएंगे। हालांकि जैसे ही रिजल्ट आउट होगा तो हम वीडियो बना के आपको अपडेट दे देंगे कि रिजल्ट आउट हो चुका है। तो दोस्तों देखिए, इस वीडियो में अंत तक बने रहिएगा कि चेक करते हैं कि कैसे इस रिजल्ट को हम चेक कर सकते हैं, ठीक है, अपने मोबाइल से या फिर अपने लैपटॉप कंप्यूटर से। तो शुरू करते हैं दोस्तों। तो दोस्तों सबसे पहले आप गूगल पे जाएंगे और गूगल पे आप बीएसएफ की Official website को सर्च करेंगे। आप गूगल पे बीएसएफ लिख देंगे ना, तो सबसे पहले जो वेबसाइट आएगी B S F dot G O V dot in, ये बीएसएफ की Official website है, ठीक है। इसी पे क्लिक कीजिएगा जो सबसे पहले नंबर पे आएगी बीएसएफ लिखने के बाद, ठीक है। तो आपको कुछ इस टाइप का इंटरफेस इसमें देखने को मिलेगा, ठीक है दोस्तों। यहाँ पर इंटरफेस देखने को मिलेगा। अभी इसमें हिंदी में लिखा हुआ आ रहा है, अगर आपको हिंदी में कंफर्टेबल नहीं है तो आप यहाँ पर देखिए इस कोने में जाकर, यहाँ पर देखिए दोस्तों, इस कोने में जाकर इसको स्विच कर सकते हैं और आपका इंग्लिश में आ जाएगा, ठीक है। जैसे मैंने इसको स्विच कर दिया तो अब पूरा मेरी जो जितनी भी इन्फॉर्मेशन है वो सब इंग्लिश में आ जाएगी, अब देख लीजिए, ठीक है। उसके बाद आप नीचे को जाएंगे, यहाँ पर रिक्रूटमेंट्स लिखा है और रिक्रूटमेंट्स के नीचे लिखा है व्हाट्स न्यू, ठीक है ना। व्हाट्स न्यू यानी कि नया क्या है। तो यहाँ पर व्हाट्स न्यू पे अभी नेट थोड़ा स्लो है तो यहाँ पर आ नहीं पा रहा है क्या लिखा है करके। मैं एक बार आपको फिर से इसको रिफ्रेश कर देता हूँ, ठीक है ना। तो दोस्तों दोस्तों व्हाट्स न्यू में लिखा हुआ आएगा यहाँ पर, देखिए जैसे कि यहाँ पर अभी लिखा हुआ आ रहा है detailed medical examination of A D L D C, तो अभी रिजल्ट नहीं आया हुआ है। जैसे ही रिजल्ट आ जाएगा तो पहले नंबर पे आपको दिखाएगा result of B S F C I S F constable male female, ठीक है। आप उसको चेक कर लीजिएगा तो यहाँ पर आपको दिखा देगा वो, ठीक है ना। तो इस वेबसाइट पे आप चेक कर सकते हैं और उस पर क्लिक करेंगे तो या तो pdf खुलेगी और या फिर आप अपना रोल नंबर डाल के उसको चेक कर सकते हैं। दोनों में से कुछ भी हो सकता है, अभी ये क्लेरिफाई नहीं है। तो ये है इसका पूरा प्रोसीजर और जैसे ही रिजल्ट आउट होगा तो हम आपको पूरा बता देंगे, ठीक है। तब तक के लिए आप इस पर अपडेट रहिए। Thank you.